ओ माई गुडने साम निकल लगा तो भाई है पूरी पेंटिंग रेड ब्लू क्लाउड उपर बादल बने है थोड़े से और उनकी शेडो पाई का पूरा जोड लग रहा है पूरा क्योंकि अभी आ रहा है नमिकला पास रोड तो बड़ी अच्छे हैं लेकिन सांस लेने में ह लेवल हो गया है डाउड दाख का स्ट्रेच कितने लंबी रोड है नीचे नमिकला पास और यह लिखा हुआ है आई लव बी आरो वेली विलेज है जितने भी विलेज बने है ना ये इन हिल्स के थोड़ा सा डाउंवर्ड जाके बने हुए ये सारा बहुत खबरू विलेज है बहुत बड़ा विलेज है और दाख जिसकों की हाई मांटेन पासेज की जगा भी बोलते हैं आरंड ओफ मनेस्ट्री तोला पास का हाइट है 13,000 सम्थिंग ये दिखिए कितनी सारी रोड है सारी ये जिग-जग नीचे जाएंगे हम ब्यूटिफू सी वैली लामा यूरी बुलबेक मनेस्ट्री से चलते हैं ले की तरफ और रास्ते का सफर देखते हैं कैसा है लोड शान हो उना वा बना रहो ना वह बना बखर तुकता होगे बठा हुआ है, वहाँ बे कितने धर बने हों नीचे, वाह, वो दिखे, सारे ऐसे उपर वाले ही है, यह बना पहाड कितरा सुन्दे लग रहा है, जैसे इसको नो सजा सजा के, सजा सजा के वो तुकाट इगा के रखे हैं, तो कि ऐसा है नहीं है, यह नेच्छा यह नुचे से गाहों का रास्था जाता है, वह अबिशी हो वह डीद्गी वह वह वूथो, वह सारे क्लाउड मेपहाड उपर चाया की लिया है, यह कतारे दूप में काम कर रहे हैं, वह जिवाड ब headaches, जैसे ना, ब्लाड ब्लाग लिख के धिखरा है वह सारे क्लाउड रैस है और उनका रंग ब्राउनिश कलर के वो एक तीखा सा उपर सा पहाड ग्रेज सा इदर उदर मत देखो रास्ता हसीन है पर नजारों का दूर से ही मजा लो इदर उदर देखने से बाइक इंवलेंस हो सकती है है ओ माई गुद्ने सामने कल रहा है तो भाई है तो भाई है तो भाई दो भाई यह पर ब्राउन का शूट ले लू पर यह गर्मी बहुत है चाया देखने से लेते हैं आप चाहने की पहाड देखो यह बिल्कुल प्लेन और वो कट-कट-कट-कट-कट देखो इनकी स्लोप देखो कैसे उपरी हुई है जैसे एक दोगी बैठा होता है और उसकी टांग एक है बाजू एक है पहाड वो ऐसे ली लग रहा कि जैसे हाथ रखा होता है किसी ने हाथ बिल्कुल भाईया मेरी तरफ देख रहे हैं मैडम बात ने करनी किसी से पूरे प्लेन पहाड इधर वाले और वो जो हेज वाले बड़े बड़े आगे ना उसके बीच पे एक पहला यह वड़ा पहाड ऐसे लग रहा है जो कि ऐसे हैंड हाथ खुला होता है ना किसी का यहाँ तो थंजब कर रहा है यहां फिर आशेर वाद दे रहा है देखो जी बोज तो बड़ी अच्छी है लेकिन सांस लेने में हो रही है दिक्कत हो है और आक्सीजन का नेवल हो गया है डाउन करगी भी पूरी बाराँ बज़े से बाद वली है और बाइक भी जोर खा रही है सीधी चड़ाई है देखो जी नजारे ले ले लादापके लादाप का स प्रेच कितने लंबी रोड है नीचे कीप सेफटी और वो हिल्स का दिखे ये भी हिल्स ये भी ये पियूटी ब्यूटी यह ना अब हम तरजी रोड बनी है और लुक डाली हुए इसके उपर अग्यों अब टी भी डाल रहे है कहीं पर है जो डाली हुए और अभी नमीकला पास बस आई गया, एक टर्न लेटे ही आगे नमीकला पास है, और ये वाइड सी जली, आगे नमीकला पास, नमीकला पास, और ये लिखा हुआ है, I love DRO, और इसकी हाइड कितनी है, इसकी हाइड कितनी है, देखिये जी, 12,000 फिट, जो हमने कल देखा था, वो 11,000 था, और आज ये आगया, 12,000 पे, वो उपर पास है, कितने वहाँ पे फ्लाग लर आ रहे हैं, पर बिलकुल ये टान पे बना हुआ है, एक टान ही है बस, चले, उधर होते हैं, और एक फूटो कराते हैं, तो ये है नमिकला पास, भी आरों ने अपना बूल लगा रखा, वो सारे हो, और एक बनाया बनाया है, और ये पिलिस होने बठे है, कुछ अपने खाने पीने का समाल दे के, कि पर बार कोई लोग पासिज पे रखते हैं, तो इनको खाने पीने को कस चीज़े होता है, कि टिस्थे पासिए, एक अथशा वेड़ा है, कि तो बनाया है। प्रिशी को झारी सो धूल दे को ओह सो पासिए, तो दूसेंपने को बादुन झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर।ो प्रेज के बच्चे जा रहे हैं कितनी प्यारी सी उनिफॉर्म डाली हैं सब में हैं लड़किया हैं सब इसा इसा पहाड़ी का वह पीछे से शिरू हो जाता है अलग अलग तर आके पहाड़ें नीचे वैली विलेज जितने भी विलेज बने हैं ना ये इन हिल्स के थोड़ा सा डाउनवर्ड जाके बने हुए और नजारा तो देखने से बनता है उपर क्लाउड है थोड़े थोड़े और पीच में कहीं कहीं चाया है और नीचे वह पूरा अप्री कॉर्ड का ना बगीच्चा है वो शायद मस्जिद बनी हुई है पका नहीं पता और व्यू देख लो इतना बड़िया व्यू है क्या वो चटान ऐसे टेड़ी पे टेड़ी है आगे वैली और पीछे तिक्षे तिक्षे पाड़ वाग पुद्रत ये सारा बहुत खबरू विलेज है बहुत बड़ा विलेज है और ये इस ये जो अंट्री है यहां से दो गुलो मिटर आगे जाके है पूरा और मुझे लगता है कि काफी ज़्यादा खेटी वेती करते हैं यहां पर गाहों तो वो उदर तक बना हुआ वो अचाया अगे वो एक उपर मूर्ती बनी है मित्र ये बुद्धा मैत्रा है पहले हम मैत्रा बोलते है ति उसको मित्रा बुद्धा बोलते है दाख जिसकों की हाई माउंटेन पासेज की जगा भी बोलते हैं अलांड आफ मनेस्ट्री और देखिए वो सारी मनेस्ट्री बनी हुए है मनेस्ट्री बनी ही बहुत उची होती है पहाड के उपर बनी होती है और यह पुल कौन सा ये तुम मुझे पता नहीं है नाम ने लिखा है पुराना स पुल है लेकिन हमने इस रिवर इस एरिये को प्रॉस करते हुए दूसरी साइड पर आगे यहां से रूप खतम हो जाता है और में शुरू होता है रूप नो का मतलब लगदाग का इसे हैं नाइन पिलमेटर्स और वो जितनी वो पहारी है ना वो सब के उपर जाना है फिर पुला पास आ रहे है और पारिया कि प्रीज इंदर है इसली बनी लुकेशन है पारिया पास और फोटूला पास का हाइट है तेरा हजार सम्थिंग तेरा हजार सम्थिंग तेरा हजार चार्सो सेवन्टी नाइन फीट असका व्यू ऐसा है उपर देखे कितने सारे फ्लाग यहां लगे हुए है है हिल्व उसके उपर क्लाउड इतनी तेज हवा है और यह देखे यहां से आपको फोटूला डॉप का कुछ दिखाई दे रहा हुआ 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 है यह देखे कितनी सारी रोड्स है सारी यह जिग-जग नीचे जाएंगे हम और लामा यूरू इस प्यूटिफूल सी वैली लामा यूरू वह लामा यूरू मोनेस्ट्री है और उसके आगे आ जाता है मून लैंड मून लैंड बहुत सुन्दर एरिया है लेंड के मार्क्स हैं इधर भी और इस साइड पर भी जैसा इंप्रेशन केते हैं मून पर होता है न अब ही मैं जा रही हूं एक खुर्मानी के पेड के पास एक पेड नहीं है पूरा बगीचा है यह पूरे खुर्मानी के पेड लगे हूँ है खुर्मानी है इसके लगे हूई है और यह लोग कैसे खुर्मानी को सुखाते हैं और फिर उसको सेल करते हैं कितना Apple नीचे गिरा हुआ है,adamente... संतितना Apple नीचे गिरा हुआ है तो इसको क्या हो गया। अच्छा, यह खराब होगी, त अभी पकेगा। गो आई दो पए रिए और यह कुर्मानी यह है और सूप रिए उदर तो तड़ा कि वे एक साथ ही ओपि कि यह कि अंकर नोगीन रिए तो वह मैंद बाहते हैं तो बोलते आप अंदर जाओ लाल वाला तोड मैं है वो है लाल वाला यह है तो इसको ऐसे खा सकते है हाँ हुआ है हुआ हुआ है अरे इतना सॉफ्ट जब वह बार सॉफ्ट है खुर्मानी भी तो खानी है है और बॉर हुआ है हुआ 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 है हुआ है तो इस हम आदए आ इसे नीचे की और इसके अंदर खुर्मानी घर जाती है है तो कुछ भी तो ओ मैंगा इस्ट भी आवाई बहुत लगे हुगा अच्छा आप ऐसे करोगे वूँँगा अच्छा ऐसे किराने लगे गिराओ ये अर्रे देखो भई ये अर्रे देखो भाई तो गेट फ्रेश कुर्मानी अब पकी हुई कुर्मानिया सब गिर जाएंगी इसके अंदर चलेगे जब लगे वगे आपकी हुई अर्णी डे टॉप ये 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 व ये ये भी तो जीवन ने खाना रेडी कर दिया है डिनर और मैं भी डिनर करने के लिए आगी हूँ नहाद होके फ्रेश होके और राइस खाने को दिल कर रहा था मैंने जिच चपाती लेग के आया है वो में एका चपाती भी खा लेती हूँ तो दिनर प्लेट इस रेडी थैंक यू जीवन तो आज की व्लॉग को यही पे अंड करते हैं मैंने डिनर कर लिया है पूरे कामरे में मैंने कपड़े भीवरे हूए और सुबह मिलते हैं नीन बहुत आई अब में रेस्ट करूगी गुट आइट प्लेट आईट